दोस्तों, जिस तरह से दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejariwal के घर को लेकर आरोप लग रहे हैं कि करीब करीब 44 करोड़ 78 लाख के उन्होंने अपने घर का रेनोवेशन कराया, जनता का पैसा है वो अपने सुविधाओं पर और अपने ऊपर खर्च किया। और इसी मुद्दे पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ दिल्ली के नेता Kapil Mishra जी हैं। कपिल जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत बहुत आभार भाई।
सर, जिस तरह से Arvind Kejariwal के ऊपर आरोप लग रहे हैं कि उन्होंने दिल्ली का पैसा अपने घर के ऊपर रेनोवेशन पे खर्च किया, क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, आरोप नहीं लग रहे हैं, डॉक्यूमेंट सामने है, कागज़ पे है, सरकारी कागज़ है। और आम आदमी पार्टी के एक भी नेता ने ये तो नहीं बोला कि ये कागज़ गलत है। ना Arvind Kejariwal ने बोला कि ये झूठ है, ना राघव चड्ढा ने बोला, ना संजय सिंह ने बोला, किसी ने भी नहीं बोला कि ये झूठ है। तो इसका मतलब ये तो एक तथ्य है जो सामने आया है, एक पोल है जो खुली है, एक चीज़ जो छुपा के रखी गई थी। कई बार ज़िंदगी में पर्दा चीज़ों को ढकने के काम आता है, लेकिन इनके आठ लाख के पर्दे ने इनका बहुत कुछ खोल के रख दिया जो छुपाया गया था। तो ये सामने है कि इन्होंने दिल्ली की जनता का पैसा अपने एक बड़ा राजमहल बनाने के लिए खर्च किया है और एक करोड़ रुपए की टीवी। आप ये सोचो कि जेब में पाँच रुपए का पेन, ढाई सौ रुपये की कमीज, टूटी हुई चप्पल और घर में एक करोड़ रुपए की टीवी, और वो टीवी भी दस दस लाख रुपए के जो इन्होंने खरीदे हैं वो मार्केट में आज भी तीन लाख रुपए के मिल रहे हैं ऑनलाइन अगर कोई लेने जाए या शोरूम में जाके लेने जाए। तो भ्रष्टाचार भी है, नैतिकता की भी कमी दिखाई दे रही है और आपराधिक मामला भी दिखाई दे रहा है, और दोनों तरीकों से इसकी जांच होनी चाहिए।
लेकिन वो तो अपने आप को बहुत कट्टर ईमानदार कहते हैं। आप जब भी देखते हैं रैलियों में जाते हैं, कहते हैं कि मैं तो बहुत कट्टर ईमानदार हूँ, मेरी पार्टी बहुत कट्टर ईमानदार है।
देखिए, मैं पिछले छः साल से एक बात बोल रहा हूँ कि मनीष सिसोदिया, सत्येंद्र जैन और Arvind Kejariwal ये भ्रष्टाचार का एक गैंग चला रहे हैं और इन तीनों की राजनीति का अंत जेल में होगा और तीन में से दो लोग ऑलरेडी जेल के अंदर जा चुके हैं। देश की कोई अदालत उन्हें जमानत नहीं दे रही है। सत्येंद्र जैन जी के बारे में कोर्ट की टिप्पणी बहुत ही भयावह है। हाई कोर्ट ने ये बात बोली कि वो हवाला के ऑपरेटर के तौर पे काम कर रहे हैं। मनीष सिसोदिया के बारे में कोर्ट की टिप्पणी ये है कि 100 करोड़ रुपए की रिश्वत लेने के एविडेंस दिखाई दे रहे हैं। तो ये ईमानदारी तो अब सामने दिख गई और अब एक बचा हुआ था इनमें से, उसकी ईमानदारी दिखाई दे रही है कि उनकी पत्नी खुद जा रही है और वो बोल रही है कि ताजमहल में जो संगमरमर लगा है ये तो मुझे पसंद नहीं है, मेरे को तो वियतनाम का संगमरमर ला के दो। ग्यारह करोड़ रुपए का संगमरमर अपने घर में लगवाया जा रहा है और वो भी कब लगवाया जा रहा है? जब कोरोना के काल में दिल्ली में ऑक्सीजन के लिए लोग दर दर भटक रहे थे, श्मशान घाट और कब्रिस्तानों के बाहर लाइन लगी हुई थी, तब दिल्ली का मुख्यमंत्री ये देख रहा था कि मेरे टॉयलेट में आठ लाख रुपए की सीट कहाँ से लगेगी, वियतनाम का संगमरमर कहाँ से आएगा। ये इनकी प्राथमिकता थी उस वक्त। ये भयावह है और इतना संवेदनहीन कोई अंदर से ही जब दिल से ही कोई आदमी भ्रष्ट हो चुका हो तभी इतनी संवेदनशीलता खत्म हो सकती है।
लेकिन अभी संजय सिंह हैं जो आम आदमी पार्टी के नेता हैं, राज्यसभा सांसद हैं, वो कहते हैं कि मुद्दे को भटकाया जा रहा है, मुद्दे बेरोजगारी की बात करते हैं, पीएमओ को देख लीजिए, मोदी जी भी तो 10 लाख का सूट पहनते हैं।
मोदी जी ने क्या सरकार के पैसे से कोई दस लाख का सूट खरीदा है क्या?
कोई सरकार के पैसे से, जनता के पैसे से कोई सूट खरीदा है क्या? अगर खरीदा है तो संजय सिंह ला के दिखा दे, हम तो कागज़ लेके आए ना सरकारी कागज। संजय सिंह इस कागज़ के बारे में बात करें, ये ये भी नहीं बोल रहे कि ये झूठा है। तो मुद्दा क्या हुआ? मुद्दा तो वो हुआ ना जिससे केजरीवाल, संजय सिंह और राघव चड्ढा बच के भाग रहे हैं, जिसके बारे में बात ही नहीं करना चाहते हैं। अगर देश में इतनी महंगाई और बेरोजगारी है तो एक एक करोड़ रुपए के टीवी क्यों खरीद रहे हैं केजरीवाल? ये वियतनाम का संगमरमर क्यों लगा रहे हैं? आठ लाख रुपए का पर्दा आपको मालूम भी है कहीं मिलता है? मैं तो ऐसी दुकान भी नहीं जानता जिस दुकान में आठ लाख रुपए का पर्दा मिलता हो। हमने तो ज़िंदगी में नहीं देखा ना सुना। एक बार छू के भी दिखा दे किसी को कि कैसा होता हो, कौन सा पर्दा होता होगा आठ लाख रुपए का, क्या होता होगा उसमें सोने के तार लगे होते होंगे, हीरे जवाहरात लगे, क्या होता होगा आठ लाख रुपए के पर्दे में? एक पर्दा आठ लाख रुपए का कितना, आठ दस फीट, चौदह फीट, पंद्रह फीट का कपड़ा कैसे आठ लाख रुपए का हो सकता है? क्या होगा उसमें? मैं तो कल, और अब ये आदमी बोल रहे हैं देश में महंगाई है, बेरोजगारी है और तुम आठ लाख रुपए का पर्दा लगा रहे हो, शर्म नहीं आ रही? बीस लाख रुपए की कारपेट, चालीस लाख रुपए की अलमारी, एक करोड़ रुपए का टीवी और उसके बाद जेब में पाँच रुपए का पेन। किस, इससे बड़ा कोई फ्रॉड हो सकता है क्या? और ये सब अपने पिताजी के पैसों से कर रहे हैं क्या? ये जनता का पैसा है ना, दिल्ली के लोगों का पैसा है ना। कितने मोहल्ला क्लिनिक बन जाते पैंतालीस करोड़ रुपए में? दो सौ चौबीस मोहल्ला क्लिनिक पैंतालीस करोड़ रुपए में बन जाते दिल्ली के अंदर। कितने स्कूलों में कमरे बन जाते? ये ये भ्रष्टाचार नहीं है? और ये आदमी एफिडेविट दे के आए थे ना, एफिडेविट में लिख के दिया था इन्होंने। देश की राजनीति में कोई और मुख्यमंत्री है जिसने एफिडेविट दिया हो कि मैं बंगला नहीं लूंगा, मैं गाड़ी नहीं लूंगा, मैं सुरक्षा नहीं लूंगा? तो आज केजरीवाल ये बोले ना वो एफिडेविट झूठा था, मैंने झूठ बोला था। ये बात बोल सकते हैं आम आदमी पार्टी वाले कि उन्होंने झूठ बोला था?
लेकिन ऐसा बात ये है ना कि वो कह रहे हैं कि घर जो है करीब करीब सत्तर अस्सी साल पुराने घर हो गए थे, जो आवास है, और वो चू रहे थे, पानी गिर रहा था, टपक रहा था, इसलिए उसको रिनोवेट करवाना पड़ा, तोड़ा के बनवाना पड़ा।
झूठ बोल रहे हैं, झूठ बोल रहे हैं। केजरीवाल वो चीज़ है कि अगर उनका घर चूता तो जिस दिन चूता ना उसी दिन ही सारे टीवी वालों को ला के दिखा रहा होता कि मेरा घर चू रहा है। आज जब हमने कागज़ दिखाया तब याद आ रहा है ना कि घर चू रहा था। तीन चार चीज़ें झूठ बोल रही है आम आदमी पार्टी। पहली चीज़ झूठ बोल रही है कि ये पीडब्ल्यूडी का पुराना बंगला था, ये पीडब्ल्यूडी का बंगला नहीं था, ये दिल्ली सरकार का बंगला नहीं था, ये पीडब्ल्यूडी का बंगला नहीं था, ये वो बंगला नहीं है जिसमें शीला दीक्षित जी रहती थी, ये सरकारी घर नहीं था, ये प्राइवेट प्रॉपर्टी है। प्राइवेट प्रॉपर्टी को आपने जब पहले आपको सरकारी बंगला मिला था तिलक लेन में, वो भी छोड़ दिया। सिविल लाइन में छः सरकारी बंगले पीडब्ल्यूडी के बने हुए हैं, वो भी नहीं लिया। आपने कहा कि आपको बहुत बड़ा घर चाहिए, तब आपने ये छः फ्लैग स्टाफ मार्ग का बंगला प्राइवेट प्रॉपर्टी को सीएम हाउस बनाया। इसके बाद यहीं पर तो नहीं रुके, इसके बाद आपने इसको और बड़ा बना दिया, जो ये 45 करोड़ का रेनोवेशन सामने दिखाई दे रहा है। और इसके बाद अब जो कर रहे थे वो chief minister complex, chief minister complex में ऐसे तेईस बंगलों को मिला के एक घर बनाया जा रहा है Arvind Kejariwal का, जिसमें दिल्ली के सारे I S officers के पीछे के जो बीस बंगले हैं उनको भी खाली करा लिया गया है। आईएएस ऑफिसर्स को कॉमनवेल्थ गेम्स विलेज में रहने के लिए भेज दिया गया है। तो पैंतालीस करोड़ तो खाली ट्रेलर है ये, तो इनका बस चलता तो ये तो लाल किले में अपना मुख्यमंत्री आवास बना लेते, लाल किले में नहीं बना पाए तो वहीं पर ही अपना लाल किला बना रहे हैं।
तेईस बंगलों को मिला के एक बंगला बनाया जा रहा है, अभी तो वो सामने आना है, ये तो वो है जो सामने आ चुका है, उसके बारे में क्या जवाब देंगे कि चीफ मिनिस्टर कॉम्प्लेक्स क्यों बनाया जा रहा था?
लेकिन सर, मैं आपसे एक ये, एक ये जानना चाहता हूँ कि जब भी कोई दिल्ली के अंदर काम होता है तो एलजी के सिग्नेचर ज़रूर होते हैं, तो इस मामले को लेकर क्या हुआ कि एलजी साहब ने सिग्नेचर किए या केजरीवाल के कहने पर?
देखिए इन्होंने क्या किया, अगर ये 45 करोड़ का एक टेंडर कराते तो ना केवल एलजी के सिग्नेचर होते बल्कि अखबार में टेंडर छपता, दिल्ली की जनता को पता होता कि ये काम हो रहा है, ओपन टेंडरिंग होती, उसमें लोग बिड करते और जिसकी सबसे कम बिड होती नहीं उसको काम मिलता। ये सरकार का नियम है, 10 करोड़ से ऊपर का जो भी टेंडर होगा वो ओपन टेंडर में जाएगा। इन्होंने इसको बाईपास करने के लिए, इस नियम से बचने के लिए, अखबार में टेंडर ना छपे, जनता को मालूम ना चले, इन्होंने 45 करोड़ का एक टेंडर नहीं कराया, इन्होंने 9 करोड़ निन्यानवे लाख रुपए के टेंडर कराए हैं। 9 करोड़ निन्यानवे लाख रुपए के टेंडर करा करा के 10 लाख की लिमिट क्रॉस ही नहीं करी, उसमें ना अखबार में छपा, ना ओपन टेंडर हुआ, ना एलजी के पास गया। खाली चीफ इंजीनियर ने कोटेशन बनाई, सत्येंद्र जैन ने साइन किया और सामान खरीद लिया। ये अपने आप में ये बताता है कि इनकी इंटेंशन इसको छुपाने की थी। आप आज भी दिल्ली के पीडब्ल्यूडी की वेबसाइट पे जाओगे, पीडब्ल्यूडी के जितने काम हो रहे हैं उसकी फ़ोटो है वेबसाइट पे, खाली मुख्यमंत्री के घर में जो काम हुआ उसकी कोई फ़ोटो नहीं है। यानी कि आप जानबूझ के चीज़ों को छुपा रहे थे, आप चाह रहे थे सच सामने ना आए, और क्योंकि आप इनकम टैक्स में रह के आए हैं, आपने सरकार के नियमों का लूप होल ढूंढा, 10 लाख की लिमिट को क्रॉस ना करके आपने नौ लाख निन्यानवे हज़ार रुपये के टेंडर करवाए। इसका मतलब आपकी शुरू से आपकी नीयत में खोट थी, आप चोरी करना चाहते थे।
लेकिन वो कहना है कि हमारी छवि खराब की जा रही है, हमारे नेता की Arvind Kejariwal की छवि खराब हो रही है।
मैं कह रहा हूँ, इन जो मैं सवाल उठा रहा हूँ इनका जवाब दे दें। वो 10 करोड़ से नीचे के टेंडर क्यों कराए गए? 45 करोड़ का एक टेंडर क्यों नहीं कराया गया? वियतनाम के मार्बल की जरूरत क्या थी? क्या दिल्ली में किसी भी मंत्री मुख्यमंत्री के घर में वियतनाम का मार्बल लगा है? जब पीडब्ल्यूडी के कोटेशन में लिखा हुआ है कौन सा पत्थर लगता है, उस पत्थर से काम क्यों नहीं चला? 1 करोड़ रुपए के टीवी की क्या जरूरत थी Arvind Kejariwal को? इन सवालों के जवाब देना। 8 लाख का पर्दा क्या, ऐसा क्या छुपाना था जो 2000 या 3000 के पर्दे से नहीं ढका जा सकता, उसके लिए 8 लाख रुपए का पर्दा आएगा? और सबसे बड़ी बात, ये सारी चीज़ें खरीदने के लिए कौन गया? ये सामान खरीदने के लिए मुख्यमंत्री जी की धर्मपत्नी सुनीता केजरीवाल खुद गई। दुकानदारों के इंटरव्यू आ रहे हैं उनसे सामान, यानी कि दिल्ली की जनता के पैसों से करोड़ों रुपए की शॉपिंग Arvind Kejariwal जी की वाइफ कर रही हैं। ये, ये इससे ज़्यादा बेशर्मी क्या हो सकती है? और इन सवालों का जवाब आम आदमी पार्टी देना, इन सवालों का जवाब उनका कोई भी नेता दे रहा है क्या? मैं तो कह रहा हूँ आप आइए जवाब दीजिए इन सवालों का।
नहीं, अखिलेश यादव उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री हैं, उन्होंने ट्वीट किया सुशांत सिन्हा ने जब SheeshMahal चलाया था कि आपने सीएम का तो आपने दिखा दिया, पीएम का भी दिखा दीजिए।
पीएम बन जाओ, पीएम बनने के लिए पीएम वाले उसमें रहने का शौक है तो दिल्ली की जनता के पैसे से पीएम जैसा घर बना के रहोगे क्या? मैं आपको पीएम जैसे घर में रहना है, आप प्रधानमंत्री बनिए, आप रहिए उसमें, लेकिन आप ये हमारे, हमारी जेब से तो नहीं कहते कि प्रधानमंत्री तो आप बन नहीं सकते इस जन्म में, तो आप हमारी जेब के पैसे से दिल्ली में ही प्रधानमंत्री जैसा घर बना लोगे? केजरीवाल प्रधानमंत्री, केजरीवाल तो मुख्यमंत्री भी नहीं है पूरे।
He is a glorified mayor. Delhi तो पूरा राज्य भी नहीं है, आपको क्या ज़रूरत है? और आप तुलना प्रधानमंत्री से कर रहे हैं, आप एक पूरे राज्य के मुख्यमंत्री भी नहीं हैं और आपको प्रधानमंत्री जैसा घर चाहिए। और प्रधानमंत्री के घर में आठ लाख का पर्दा लगा है क्या? अगर आठ लाख का पर्दा प्रधानमंत्री के घर में लगा होगा तो उस पर भी सवाल उठाया जाएगा। प्रधानमंत्री के घर में तो नहीं लगा आठ लाख का पर्दा, वे तो केजरीवाल के घर में लगा है, उनकी धर्मपत्नी जाके शॉपिंग करके आ रही है आठ आठ लाख रुपए के पर्दे की, तो सवाल तो उठेगा ना।
अच्छा सर, मैं शराब घोटाले में आना चाहूँगा क्योंकि दिल्ली के अंदर सबसे बड़ा जो मुद्दा है शराब घोटाले का, सिसोदिया बाहर नहीं निकल पा रहे हैं, शिक्षा मंत्री हैं दिल्ली के पूर्व, क्या वजह है कि सिसोदिया बाहर नहीं आ?
क्योंकि चोरी की है, अपराधी है, भ्रष्टाचारी है, हवाला का काम में है, इसलिए ये तो कोर्ट ने बोला है ना, ये तो मैं नहीं बोल रहा। हाँ, दिल्ली के हाई कोर्ट ने मनीष सिसोदिया को जमानत ना देने के बाद क्या बोला? राइटिंग में बोला, ये भी नहीं खाली ओरल टिप्पणी है, राइटिंग में बोला कि 100 करोड़ रुपए की रिश्वत लेने की एविडेंस दिखाई दे रहे हैं, हवाला से पैसे का लेन देन हुआ है, जमानत नहीं दी जा सकती। ये कोर्ट ने बोला है। ऐसे लोगों को आप भारत रत्न देने की मांग कर रहे थे। सत्येंद्र जैन और मनीष सिसोदिया दोनों के बारे में जो कोर्ट की टिप्पणी है, ना ये पुलिस का बयान है, ना ये भाजपा की टिप्पणी है, ना ये किसी का आरोप है, दोनों के बारे में कोर्ट की टिप्पणी ये कह रही है कि हवाला के माध्यम से पैसों का लेन देन चल रहा था, भ्रष्टाचार किया गया, सरकारी पद का दुरुपयोग किया गया। तो इसके ऊपर सवाल नहीं उठेंगे क्या? और अगर ईमानदार है तो जमानत क्यों नहीं मिल रही है? मनीष सत्येंद्र जैन को एक साल से नहीं मिल रही है और अब मनीष सिसोदिया भी जेल के अंदर ही है और बराबर वाले कमरे में इस केजरीवाल जी के लिए भी जगह तैयार हो रही है। उन्होंने गलत जगह का रिनोवेशन करा लिया, जहाँ पे उन्हें एक साल भी नहीं रहना उसका उन्होंने रिनोवेशन करा लिया, जहाँ पे उन्हें अभी कई साल रहना है तिहाड़ जेल, उसका उन्हें रिनोवेशन कराना चाहिए था, तो शायद उनके काम आता, तब उनको फायदा होता।
आप कह रहे हैं कि जेल का रेनोवेशन करवाइए।
अगर ये उन्होंने थोड़ा जेल का रिनोवेशन करा लिया होता तो मनीष सिसोदिया, सत्येंद्र जैन और बाद में केजरीवाल तीनों के काम आता।
सर मैं एक चीज़ जानना चाहूँगा, सीबीआई ने मनी केजरीवाल साहब को भी बुलाया है और उनसे पूछताछ की, करीब करीब आठ नौ घंटे पूछताछ हुई। क्या लगता है कि केजरीवाल साहब का भी हाथ है, क्योंकि आप कह रहे हैं कि आप तिहाड़ जेल का भी रिनोवेशन करवा लीजिए।
आप मेरे को एक बात बताओ कि गब्बर सिंह ये बोले कि भैया ये सांबा और कालिया जाते थे गांव में जाके लोगों को मारते थे और ये मार के आ जाते थे, पैसे लूट के आ जाते थे, मैंने कुछ नहीं किया। मतलब सत्येंद्र जैन और मनीष सिसोदिया ने भ्रष्टाचार किया और केजरीवाल ने नहीं किया, ऐसा हो सकता है क्या? ये संभव है क्या? केजरीवाल मास्टरमाइंड है और अभी तो सीबीआई ने पूछताछ शुरू की है, लेकिन मैं पिछले छः साल से एक बात कह रहा हूँ, ऑन रिकॉर्ड कह रहा हूँ, मीडिया में कह रहा हूँ, जनसभाओं में कह रहा हूँ, डंके की चोट पे कह रहा हूँ, मनीष सिसोदिया, सत्येंद्र जैन, Arvind Kejariwal तीनों की राजनीति का अंत तिहाड़ जेल के अंदर होगा, ये निश्चित है।
निश्चित है। ए, एक सवाल आता है मेरे मन में, बहुत सारी जनता के मन में सवाल उठ रहा है कि जिस तरह से Arvind Kejariwal पर आरोप लग रहे हैं, बीजेपी की क्योंकि राष्ट्रीय पार्टी बन गई है, वो कह रहे हैं कि हम राष्ट्रीय पार्टी हैं, 2024 में नरेंद्र मोदी को हरा देंगे, तो इस वजह से तो नहीं, क्योंकि वो आरोप तो यही लगा रहे हैं।
देखिए, मैं फिर से आपसे, वो कुछ भी आरोप लगाएं, वो इस बात का जवाब दें कि आठ लाख का पर्दा लगा कि नहीं लगा, बीस लाख की कारपेट आई कि नहीं आई, चालीस लाख की अलमारी खरीदी कि नहीं खरीदी, एक करोड़ के टीवी लगाए कि नहीं लगाए, वियतनाम का संगमरमर आया कि नहीं आया। अगर ये झूठ है, उनमें किसी भी आम आदमी पार्टी के नेता ने बोला ये बात झूठ है, तो फिर इसमें हमारे ऊपर हम क्या, हम बोल, बोले, हम सवाल नहीं उठाएंगे? दिल्ली की जनता सवाल नहीं उठाएगी? आपने अपने पिताजी के पैसों से लिया होता तो कोई सवाल नहीं उठाता। आपने दिल्ली की जनता के पैसों से लिया है, सरकार के पैसों से लिया है। ये एफिडेविट देने के बाद लिया है कि मैं कोई घर नहीं लूँगा, तो ये धोखा नहीं है, ये फ्रॉड नहीं है, ये छल कपट नहीं है, ये विश्वासघात नहीं है जनता के साथ। तो क्या आप राष्ट्रीय पार्टी बन गए तो आपको जनता से झूठ बोलने झूठ बोलने का अधिकार मिल गया, पैसे की लूट करने का अधिकार मिल गया? सवाल तो उठाए जाएंगे, डंके की चोट पे उठाए जाएंगे। और Arvind Kejariwal जी लोकसभा के सपने देखना छोड़कर तिहाड़ जेल में किस प्रकार से उनका समय कटेगा, इसकी प्लानिंग बनाए, ये उनके काम आएगी।
ये उनके काम आएगी। लास्ट और आखिरी सवाल ये है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 2024 में कह रहे हैं कि इस बार फिर मुख्य प्रधानमंत्री बनने वाले हैं, Arvind Kejariwal पीएम की रेस में है, क्या लगता है?
कहाँ से रेस में है आप बताइए ना मुझे, कैसे है रेस में? जीरो लोकसभा सीट के साथ कोई प्रधानमंत्री बनता बन, बन सकता है क्या?
नीतीश कुमार उनसे मिलने आ रहे हैं और नीतीश कुमार मल्लिका मल्लिकार्जुन खड़गे से
नीतीश कुमार बिहार से लड़ेंगे, Arvind Kejariwal कहाँ से लड़ेंगे? Arvind Kejariwal कौन सी रेस में है? कौन सी रेस में? जीरो लोकसभा सीट के साथ इस वक्त आम आदमी पार्टी के लोकसभा में कितने सांसद हैं? तो जीरो सांसद के साथ कोई प्रधानमंत्री की रेस में होता है क्या? केवल एक चीज की रेस में है वो, तिहाड़ जेल कैदी महासंघ के चुनाव, उसमें मनीष सिसोदिया, सत्येंद्र जैन, Arvind Kejariwal तीनों लड़ सकते हैं। एक अध्यक्ष बन जाएगा, एक उपाध्यक्ष बन जाएगा, एक सेक्रेटरी बन जाएगा। और मेरी शुभकामनाएं हैं उनके साथ। और हो सकता है क्योंकि वो लुटेरों के, चोरों के बीच का चुनाव होगा, अपराधियों का चुनाव होगा, हो सकता है जीत भी जाए।
धन्यवाद। तो ये थे हमारे साथ दिल्ली के कद्दावर नेता Kapil Mishra ji, जो बेबाकी से बात अपनी रखी। उन्होंने कहा कि जिस तरह से आठ आठ लाख के पर्दे लगाए गए हैं वो अपने आप में बहुत बड़े सवाल हैं। ये जवाब Arvind Kejariwal और उनकी पार्टी को देना ही पड़ेगा, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के नेता इस समय Arvind Kejariwal के पीछे पड़ गए हैं, क्योंकि दिल्ली का पैसा लगा हुआ है। बहरहाल इस मुद्दे पर हमारी पूरी तरह से नज़र है। बने रहिए The Newspaper के साथ। मैं हूँ राजवीर शाह। जय हिंद।